हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे दोस्तों Ozymandias, जिसे लिखा था P.B Shelley ने। पर्सी बाइसी शैले इनका पूरा नाम था। Ozymandias में इन्होंने एक घमंडी राजा की कहानी को बताया है इस पोएम के द्वारा, और यह बताया है कि समय कैसे आपके घमंड को चूर कर सकता है। यानी आप नेचर से बड़े नहीं हो सकते, आप भगवान से बड़े नहीं हो सकते। तो आइए दोस्तों, हम Ozymandias यानी इस घमंडी राजा की इस पोयम के बारे में पहले जानते हैं कि इसे कब लिखा गया और कब पब्लिश कराया गया। Ozymandias को लिखा गया था 1870 में, और अभी जो आप टाइटल देख रहे हैं Ozymandias, वो पहले नहीं था। पहले उसका टाइटल था इजिप्शियन फेरो रैमसेस टू। इसमें आपको एक पॉलिटिकल पावर का डाउनफॉल दिखेगा कि किस तरह वो नष्ट हो गया, और आर्ट की ताकत दिखेगी कि कैसे एक आर्टिस्ट प्रिजर्व करके रख सकता है पास्ट को, यानी कि भूतकाल की चीज़ों को एक आर्ट के द्वारा किस तरह बचाया जा सकता है। यह चीज़ें आपको इस पोएम में जानने को मिलेगी। तो आइए दोस्तों, हम पोएम से पहले पर्सी बाइसी शैले के बारे में जान लेते हैं। पर्सी बाइसी शैले, जिनका जन्म हुआ था 4 अगस्त 1992 में और इनका डेथ हो गया 8 जुलाई 1822 में, और इनका नाम one of the major English romantic poets में लाया गया। इनके आइडियाज़ को ले लिया जाए तो हमेशा नॉन वायलेंस ही रहा और वेजिटेरियनिज्म में इन्होंने हमेशा फोकस किया। इनके फेमस वर्क्स में Ozymandias हैं, Ode to West Wind, to a to a Skylark and Hellas early drama है। Ozymandias ने P.B Shelley में सबसे पहले लिखा है, I meet a traveller from an antique land who said two vast and trunkless legs of stone sand in the desert. Near them on the sand half sunk a scattered visage lies whose frown. I meet a traveller यानी मैं एक ट्रैवलर से मिला जो कि एक एंटीक लैंड से आया था, और उसने मुझे कहा कि यहाँ पे दो पैर हैं जो कि इस डिज़र्ट में गड़े हुए हैं, ये पत्थर के दो पैर, और उसका ऊपर का हिस्सा कुछ भी नहीं है, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। नियर देम, और उस ट्रंकलेस लेग के नज़दीक सैंड में यानी बालू में हाफ संक था, यानी आधी कटी हुई एक मुंडी थी जो कि शायद उसी स्टैचू की थी, और वो आधा बालू में फंसी हुई थी।
यहाँ पे विसेस का मतलब है मुंह, उस मूर्ति का मुंह जो कि बालू में फंसा था। पोएम की शुरुआत में पोएट कहते हैं कि मैं एक ट्रैवलर से मिला जो कि एक एंटीक लैंड में था और उसने मुझे दो पैर दिखाए जो कि रेत में खड़े थे और सामने ही उस मूर्ति का सिर भी पड़ा था जो कि आधा रेत में फंसा था। इसके बाद पोएट लिखते हैं, and wrinkled lip and sneer of cold command till that its sculptor will those passions read which yet survive, stamped on these passions read, the hand that mocked them and the heart that feed. And wrinkled lips, यानी कि उनका जो लिप्स था उस मूर्ति का, जो कि जो सिर पे था, जो आधा रेत में धंसा हुआ था, उस सिर को अगर हम देखते हैं, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, तो उनका जो लिप्स था वो रिंकल्ड था। रिंकल्ड मतलब होता है सिकड़ा हुआ, यानी उस पर झुर्रियाँ आई थी। And sneer of cold command, sneer मतलब उपहास, ऐसा लग रहा था कि वो किसी का उपहास यानी हंसी उड़ा रहा हो और किसी को कोल्ड कमांड दे रहा हो, यानी वो इतना घमंडी था कि वो हंस रहा था किसी के ऊपर और किसी को कमांड दे रहा था। और ये सब चीज़ें देखकर हमें यह पता चलता है टिल that it sculpture, यानी जो इसको मूर्तिकार था वो इसके पैशन को रीड करके ऐसा एक्सप्रेशन बताया था कि जिस तरह से उसके रिंकल लिप्स ये बता सकें कि वो कितना घमंडी था। विच येट सर्वाइव, और ये चीज़ बहुत दिनों तक रही। Stamped on these passion read, यानी कि वो जो पैशन उसका जान गया था कि वो घमंडी है, इस कारण उसके एक्सप्रेशन अभी तक सर्वाइव कर रहे हैं। The hand that mocked them and the heart that feed, और उसने अपने हाथ से ऐसा मॉक्ड किया उस आर्टिस्ट ने कि सारी सच्चाई सामने आ रही है कि उसके एक्सप्रेशन, उसके फेस एक्सप्रेशन से पता चल रहा है कि उसके दिल में क्या था। और फिर आगे पोएट लिखते हैं, And on the pedestal these words appear, My name is Ozymandias, King of Kings. Look on my work, ye mighty, and despair. Nothing beside remains round the decay. And on the pedestal, pedestal उसको कहते हैं दोस्तों, पैर के जहाँ पैर उसका खड़ा था उसके नीचे एक पत्थर रखा हुआ था जिस पर वो मूर्ति थी और उस पर लिखा हुआ था कुछ चीज़ें, जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। उस पैर के नीचे एक पत्थर है जिसमें लिखा हुआ है माय नेम is Ozymandias, यानी मेरा नाम ओजमैंडियस है, मैं किंग ऑफ किंग्स हूँ, यानी मैं राजाओं का भी राजा हूँ। लुक ऑन माय वर्क, मेरे काम को देखो, ये माइटी एंड डिस्पायर, मेरी ताकत को देखो, मेरी महानता को देखो।
Nothing beside remain. वो इतना राजा Ozymandias कहा, लेकिन जब पोएट ने उसके चारों तरफ देखा तो कुछ भी नहीं था, उसका कोई भी वर्क शेष नहीं बचा था। वो इतना घमंडी राजा था कि उसने लिखवाया था कि उसने क्या-क्या काम किए हैं उस पेडस्टल पे, पर कुछ भी नहीं बचा समय के आगे। उसके बाद पोएट लिखते हैं, round the decay
Of the colossal brick boundless and bare, the lawn and level sands stretch far away.
Round the decay यानी जब मैंने उस चारों तरफ राउंड राउंड करके देखा तो वहाँ कुछ भी नहीं था, बाउंडलेस एंड बेयर, और वहाँ पे कुछ दिख रहा था तो वो था बालू, सैंड्स, और वो सैंड दूर दूर तक फैला हुआ था, उसका कोई भी चीज़ नहीं दिख रहा था, बस दिख रही थी तो सिर्फ एक रेत। और यहाँ पे दोस्तों यह पोयम ख़त्म होती है। इस पोयम में हमें यह दिखाया गया है कि किस तरह Ozymandias नाम का जो राजा था, जो इतना घमंडी था कि वो अपनी चीज़ों को दिखाना चाहता था कि उसने अपने जीवन काल में क्या-क्या किया, और उसी चीज़ को उसने उस मूर्ति के नीचे पेडस्टल पे लिखवाया कि देखो कि मैंने क्या-क्या किया, पर समय के आगे उसकी एक ना चली और उसका जितना भी काम था वो था भी कि नहीं था वो नहीं पता, लेकिन वहाँ पे कुछ भी नहीं बचा। वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पोएट ने रेत देखी, दूर दूर तक रेत था, और उसकी जो मूर्ति थी वो भी टूट चुकी थी, सिर्फ दो पैर दिख रहे थे, और उसका जो मूर्ति का जो सिर था, जो उस Ozymandias राजा का घमंडी सिर था, वो भी अब रेत में फंसा हुआ था, रेत में दबा हुआ था। तो यही थी दोस्तों Ozymandias एक घमंडी राजा की पोयम। आपको यह पोयम कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताएं, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आपने मुझे पूरा सुना इसके लिए धन्यवाद। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट स्टोरी नेक्स्ट पोयम में। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।